हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आज ही मैंने मूली लाया हुआ आधा किलो मार्केट से और इसमें मूली का सीज़न आ गया है और इसके पराठे मैं बनाऊंगी। तो इसके मैंने पहले अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इसके पत्ते को मैं अलग कर दूंगी। अगर आप पत्ते का साग खाते हैं तो ये बहुत विटामिन से भरपूर होता है। तो मैं इस समय पत्ते को अलग करके रख दूंगी। अभी मैं इसका साग नहीं बनाऊंगी, सिर्फ मूली का पराठा बनाऊंगी। फ्रेंड, आप मेरे चैनल को देखते हैं, अच्छा लगता है तो आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। और ये मूंगी का पराठा बहुत विटामिन से भरपूर होता है। सीजन का कोई भी चीज़ हो बनाने और खाने में तो टेस्टी होता ही है। तो इसको मूंगी को मैं ऊपर की परत को छीलनी से छील लेती हूँ, ताकि ऊपर की परत छीलने से ऊपर का जो भी थोड़ा बहुत आ, मोटी परत होती निकल जाती है और ये पराठा बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने सारी मूली को छील लिया है। अब इसको मैं धोऊंगी साफ पानी से एक बार और। पहले मैंने धोया था, मगर फिर भी मैं इसको एक बार और धो लेती हूँ। अब ये मैंने ग्रेटर लिया हुआ है और इसमें मैंने मीडियम साइज़ लिया हुआ है, बहुत पतला और बहुत मोटा नहीं। और इसमें मैं ग्रेट करती हूँ, इससे पराठे बहुत अच्छे बनते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस तरह से। तो ये मैंने इस तरह मीडियम साइज़ में ग्रेट कर लिया है। सारी मूली को मैंने ग्रेट कर लिया अच्छे से। अब ये ग्रेट हो जाने के बाद इसमें मैं एक चम्मच नमक डाल के कुछ देखेंगे रख दूंगी, क्योंकि इसमें मूंगी में पानी होता है, ऐसे तो पानी निकलेगा नहीं, इसलिए इसमें एक चम्मच नमक डाल के इसको मिक्स कर देती हूँ मूंगी में और इसको दस मिनट के लिए रख देती हूँ ताकि ये पानी छोड़ दे अच्छे से। और ये मैंने आटा लिया हुआ, गेहूं का आटा, जितना आपको पराठा बनाना हो, मैंने दो कटोरी आटा लिया हुआ है। और इसको मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी, इसमें एक चम्मच नमक डालूंगी। आप जैसे नमक खाते हो आप वैसा नमक डाल लीजिए। और एक चम्मच अजवाइन इसको हाथ से क्रश करके डालूंगी ताकि इसकी खुशबू और बहुत अच्छी आए। और ये पेट के लिए बहुत अच्छी अजवाइन होती है, क्रश करके ही खाना चाहिए अजवाइन को। और ये थोड़े थोड़े पानी डाल के मैं इसको आटा लगा लेती हूँ। और अगर आपको कभी भी पेट दर्द हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप अजवाइन ऐसे खाइए, सर्दी भी हो तो आप अजवाइन को ऐसे फाँक लीजिए पानी के साथ, बहुत फ़ायदा करता है। और ये मैंने आटा को बहुत टाइट नहीं साना है, सॉफ्ट साना हुआ है रोटी का आटे की तरह। और इसको मैं रख देती हूँ।
अब ये देखिए मूंगी पानी छोड़ दिया होगा। ये देखिए जब तक मैंने आटा लगाया मूंगी भी पानी छोड़ दी। अब इसको मैं हाथ से दबा के पानी निकालूँगी। आप इसको कपड़े से भी छान सकते हैं। किसी कपड़े को ले लीजिए, कॉटन के कपड़े में सारी मूंगी का रख दीजिए और उसको ऐसे दबा दीजिए तो सारे पानी निकल आएँगे। ये देखिए मैंने हाथ से ही दबाया, कितनी सूखी सूखी मूंगी निकल आई है, पानी सारे निकल गए हैं। इसी तरह मैं सारी मूंगी का पानी निकाल लेती हूँ। ये देखिए मैंने सारी मूंगी का पानी निकाल लिया है। अब इसको एक कटोरे में रख लेती हूँ। अगर ये पानी आप किसी यूज में ले लीजिए, जैसे भी आपको अच्छा लगे, नहीं फेंक दीजिए आप। और इसमें देखिए मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर डाला हुआ, भुंजा हुआ जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाला हुआ है और इसमें मैंने चाट मसाला डाला हुआ है। अगर आप तीखा मिर्च खाना पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, हरा मिर्च पाउडर भी डा हरा मिर्च पाउडर या हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने आधा चम्मच चाट मसाला डाला हुआ है और ये मैंने कुछ लहसुन की कलियों को ग्रेट करा हुआ है कद्दूकस में और थोड़े से अदरक को भी मैंने डाला हुआ है। आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो आप लहसुन डाल लीजिए, नहीं है तो मत डा मत खाइए, मत डालिए, कद्दूकस मत करिए। ये मैंने अदरक को भी ग्रेट कर लिया है। जितना अदरक आपको पसंद है वैसे थोड़ा ही अदरक डालते हैं। और कुछ धनिया की पत्तियों को काट काट के बारीक उसको भी डाल देते हैं और थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि नमक मैंने पहले डाला हुआ था इसलिए मैंने आधा चम्मच नमक डाला हुआ है। अब इन सबको मिक्स कर लेती हूँ। अगर चम्मच से मिक्स करती हूँ, अगर चम्मच से अच्छे से ना मिक्स हो तो अब हाथ से मिक्स करिए। पानी निकालने से पराठा फटता नहीं है, इसलिए मैंने पानी निकाल दिया है। तो ये देखिए एकदम सूखा हो गया, तो इससे अब आपका पराठा नहीं फटेगा, बहुत अच्छा बनेगा। अब मैं इसको भर के भी दिखाती हूँ, देखिए मैं कैसे भरती हूँ। एक आटे की वो लोई ले लेती हूँ, जितनी बड़ी रोटी बनाना है उतना बड़ा ले लेती हूँ। इसको मैं हाथ से फैला लेती हूँ। आप इसको पूड़ी की तरह बेल भी सकते हैं, मगर मैं हाथ से फैला के बनाती हूँ ऐसे ही। और इसमें दो चम्मच भर लेती हूँ मूंगी का बैटर। ये हल्के हाथ से इसको दबा दबा के चारों तरफ से ये देखिए ऐसे मैं इसको बंद करती हूँ लोई को।
ये दबा दिया, सॉफ्ट आटा लगाया था। अब इसमें दोनों तरफ़ अच्छे से सूखा आटा लगा के अब इसकी रोटी बनाऊँगी। हल्के हाथ से बेलना है, बहुत बड़ा नहीं करना है। ये हाथ से भी मैं इसको ऐसे दबा के ऐसे बना लेती हूँ, जैसे मैंने लोई भरने के लिए ऐसे फैलाया था। अब ये देखो, इसको हाथ से भी बड़ा करके ऐसे भी बेल सकती हूँ, तो इससे मतलब फटती नहीं है। और ये तावा को मैंने गरम करने के लिए गैस पे रख दिया है। अब इसको मैं बेलूँगी हल्के हाथ से। अगर ये बीच में चिपके तो इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा के तब बेलते जाइए। ये देखिए, मैंने इसको हल्के हाथ से बेल लिया, ये फटा भी नहीं, बहा भी नहीं, क्योंकि मैंने इसका सारा पानी पहले ही निचोड़ के निकाल दिया था। अब ये देखिए, तवा पे मैं इसको सेकूँगी। गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दिया है, तवा गर्म हो गया है। इसे पराठा मैं डालती हूँ। एक तरफ अच्छे से हो जाने के बाद अब इसी गैस की फ्लेम को हाई करके अब इसको पलट के मैं सेकूँगी, अंगट पलट के इसमें घी लगाऊँगी। आप जो भी घी खाना पसंद करते हो, ऑयल घी जो भी आपको पसंद हो आप लगा लीजिए दोनों तरफ अच्छे से अंगट पलट के और इसको सेकिए। और ये बहुत ही Healthy पराठा बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप बनाइए और बताइए कि मेरा ये पराठा आपको कैसा लगा। आप बनाइए, खाइए और बताइए। आप लाइक भी नहीं करते, कमेंट भी नहीं करते। मैं इतनी वीडियो बनाती हूँ, आप लोग ने इतने लोग ने सब्सक्राइब किया है, अगर वो देखते होंगे तो वो उनको कमेंट्स या लाइक कुछ भी तो करना चाहिए, ताकि मुझे पता चले कि आप देखते हैं, कैसा लगता है आपको ये मेरी रेसिपी। ये देखिए, दोनों तरफ से मैंने अंगट पलट के सेक लिया, अच्छे से सेक गया है पराठा। मैं दूसरी लोई भी भर के दिखाती हूँ कि कैसे मैं इसको भरती हूँ कि ये फटता नहीं है। मेन तो है कि आप इसको जब कद्दूकस करें तो आप इसका पानी नमक डाल के पहले पानी निकाल लीजिए, ताकि ये सूखा हो जाएगा, मूंगी इतनी सूखी हो जाएगी कि फटेगा ही नहीं। आप कितना भी भर के मूंगी का पराठा बनाएं ये फटेगा नहीं।
ये देखिए, सूखा आटा लगा के आप इसको बेलेंगे। इसमें सूखा आटा थोड़ा ज़्यादा ही लगाते हैं, रोटी में इतनी सूखे आटे नहीं यूज होते हैं, मगर इसमें ज़्यादा सूखे आटे यूज होते हैं ताकि ये पराठा अच्छे से बन जाए और सिक जाए अच्छे से, फटे नहीं। ये देखिए, मैंने मूंगी का सारा पराठा बना लिया है। आधा किलो मैंने आठ पराठा बनाया हुआ है। और बहुत ही Healthy पराठा होता है, सीजन का पराठा आप ज़रूर खाया करिए, बनाया करिए। जब आप बनाएंगे तभी खाएंगे। अब ये देखिए, मैं इसको फाड़ के दिखाती हूँ कितना अच्छा सॉफ्ट पराठा बना हुआ है। बहुत ही Healthy टेस्टी मूंगी का पराठा बन के तैयार है। आप भी खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नहीं किया है, लाइक कमेंट करिए।